और मेरे चटरों कैसे हुआ आज मैं आपके साथ नाचोस बनाने का तरीका शेर कर रहा हूँ सीक्रेट वाला वैसे तो बहुत सारे रेसिपीज है उनलाइन उसमें क्या हो रहा है टोटी दा चिप्स बना कर बता रहे हैं और बोल रहे हैं कि नाचो बन गए वैसे नहीं होता है मैं सीक्रेट तरीका शेर कर रहा हूँ जरूर से ट्राई करना इसकी चीज मसाला सीजनिंग भी बनाऊँगा तो वीडियो देखते हैं कैसे बिनाना है नाचोस घर पे नाचोस के लिए मेज फ्लार या मकी का आटा लगेगा वान कप यह काफी हलका होता है तो अच्छी तरह पैकिंग करके फिल करना है कप में यह मैंने ठूस ठूस के भर लिया अब हम लोग कढ़ाई गरम करके इसमें पानी डालते है यह भी वान कप पानी में उबाल लेकर आ आटे ना वह लाल पड़ जाता है कि दोनों चीज हो गई अब हम लोग वान कप इसमें मेज फ्लार डाल देंगे और इसको मिक्स करना है जैसे ही इसमें सूखा आटा गीला होने लग जाता है मतलब आपको ड्राइफ लार कम लगता है गैस को बंद करना है अच्छी तरह मिक्स करके धक्कन लगाके इसको 10 मिनिट के लिए रेस्ट करने देना है ऐसे करने से बाइंडिंग आ जाती है मकी के आटे में जो कि बहुत जरूरी है पतला पतला बेलने के लिए 10 मिनिट बाद मैं इसको पराथ में निकाल रहा हूं इसकी अच्छी तरह नेडिंग करनी है पराथ में निकालने के बाद और चीज़ें भी डलेगी 4 टेबल स्पून्स मैंने यहां पर मैदा इस्तमाल किया है इसी के साथ में फ्लेवर के लिए आधा चममच, वाइट पैपर पावडर ब्लैक पैपर पावडर भी इस्तमाल कर सकते हैं और आधा चममच, MIX HEURBS इसमें चीज़े के लिए आप चाहोँ तो चीज़े पावडर अभी भी डाल सकते हो लेकिन honestly अगर last में डालेंगे ना coating करेंगे तो जाधा अच्छा टेस्ट आएगा अब बस अपने हातों से इसको अच्छी तरह mix करना है, binding लेकर आनी है जो भी सूखा हम लोग ने मैदर डाला है न वो दिखना नहीं चाहिए अगर शुरू में मकी का आटा और पानी की quantity सही थी तो अभी कुछ भी डालने की जुरत नहीं पड़ेगी आटा एकदम सही से बन जाता है सूखा मैदा सारा गाया भोग गया है और यह जो आटा बना है medium नरम है असानी से टूट रहा है अब बस इसको ढखके अराम करने देंगे पांच मिनेट तक तब तक प्लास्टिक की तैयारी करते है नाचो को पतला बिलने के लिए ऐसी प्लास्टिक की शीट लगेगी एक नॉर्मल जिपलोग बैक को भी दो तरफ से खोल के इस्तमाल कर सकते है बस यह मुथ पूछना यह वाले कहां से आए यह मैंने साफ कर लिए अच्छी तरह अब इसमें तेल लगाते है तेल लगाने से आसानी से निकल जाएंगे जब हम लोग फ्राई करेंगे ना तब अब चलो नाचो बनाते हैं यह मैंने एक लोई तोड़ ली इसको थोरा सा स्मूध कर लेते हैं प्लास्टिक के ऊपर रखकर ऊपर से भी ढख देंगे और फिर हलके हातों से इसको बेलना है नाचो हम लोगों को पतला बेलना तो उस बात का ध्यान रखेगा लेकिन इतना भी पतला नहीं होना चाहिए कि बेलन जब आप चलाओ तो आपको नीचे चकला दिखने लग कर कैची से काट कर फ्राइ करते ना जो टोटिला चिप्स बनाकर फ्राइ करते हैं उसमें बहुत मोटे बनते नाचोस आप यह वाला तरीका ट्राइब करना ट्राइड और टेस्टेड है मज़ा आ जाएगा चलो यह बिल गया है तो इसकी ट्रांसपेरेंसी और थिकनस दिख अब नाचोस कट करते हैं पहले मैं इसकी साइड को हटा रहा हूं ताकि सेम साइज के नाचोस बने और मुझे तो भाई छोटे साइज के नाचोस पसंद है तो उसे हिसाप से इसमें मैं कट्स लगा रहा हूं यह मैंने 1.5-2 इंच अपार्ट में कट्स लगाया है अगर आपको बड़े साइज के नाचोस चाहिए तो 2.5-3 इंच अपार्ट में लगाईएगा कट्स लगें दो पीस अब ट्राइंगल कट्स बनाएंगे बिल्कुल ऐसे नाचोस की शेप कटने के बाद इसमें हम लोग काटे से छेद बना देंगे वरना यह फूल जाते है फ्राइ करते समय यह शीट पूरी बन गई इसी का प्लास्टिक से मैं वापिस धक्के रख रहा हूं और बाकी के भी ऐसे ही बनाने हैं सही बोलू तो 30 मिनिट लग जाती है नाचोस बनाने में बेलने में और खाने चार्जने बैठे तो 3 मिनिट में खतब हो जाता है लेकिन मज़ा जोरदार आएगा घर में बनाकर खाने का तो ऐसे ही बाकी के भी मैं बेल कर कट करके तयार कर लेता हूँ तो चलो आप फ्राई करते हैं तेल मैंने मीडियम गरम करने रखा हुआ है यहाँ पर तेल का टेंपरेचर मीडियम लो होना चाहिए वरना नाचोस बहुत ज़्यादा कलर ले लेंगे और नरम भी हो सकते है एक-एक करकर दो-दो करकर इसमें डालकर फ्राई करना है ज़्या बस लगातार चलाते वे इनको फ्राई करना है वरना यह अनिवन तरीके से फ्राई होंगे और क्रिस्पी नहीं बनेंगे जगे-जगे तो लगातार चला चलाकर इसको फ्राई कर लिया मैंने यह पुरे रेडी है अब मैं इसको एक जाली में निकाल रहा हूँ कि फ्राई करने की प्रैक्टिस थोड़ी हो जाए जब आप चार-पाच ऐसे नाचुस निकाल लो तो एक बार में दो-तिन भी इसमें डाल सकते तेल में फ्राई करने के लिए इसको चलाते चलाते ही पता चल जाते कि यह कितने कड़क हो चुके है अगर दो-तिन जने हो तो फटा-फट नाचुस बेलने का भी काम हो जाता है फ्राई करने का भी काम हो जाता है मेरे तो भी सारे नाचुस बन गए इनको आप चाहो तो एटाई डब्बे में एक महीने तक भी रख सकते हो लेकिन उतने चलते नहीं है, इतने टिस्टी जो बनते है अब इसका एक स्पेशल चीस मसाला पावडर बनाते है उसके लिए मैंने ये बोल में एक चम्मच लाल्मिर्च पावडर एक चम्मच गार्लिक पावडर एक चम्मच उनियन पावडर छे चम्मच या दो टेबल स्पून्स चीज पाउडर एक चम्मच चाट मसाला थोरे से मिक्स्ट हर्ब्स और आदा चम्मच काली मिर्च पाउडर ये सब चीजे को मिक्स किया है इससे चटपटा स्पाइसी चीजी इस टाइप का फ्लेवर आएगा इनको मिक्स करने के बाद अब कोटिंग करते अपने नाचोस में कोटिंग के लिए मैं एक बड़ा सारा बोल में नाचोस डाल रहाऊं नाचोस डालने के बाद इसमें सीजनिंग पाउडर डाल कर शेक करेंगे ऐसे अगर आपको जादा स्पाइसी पसंद है मेरे जैसे तो चिली पावडर एक्स्ट्रा भी डाल सकते हैं अपने नाचुस पूरे रेडी है अवास वाप सुने सकते हैं कितने करारे बने हैं इसको सर्फ करेंगे चीज सॉस के साथ एक खा के भी सुनाता हूं कैसी लगी नाचुस की रेडी दोस्तो अगर अच्छी लगी तो लाइक बिन नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक बिन थोड़ी महनाध ज्यादा है बेलने में लेकिन खाने में उससे ज्याधा मज़ा आएगा तो ट्राई करकर बताना कैसा लगा आज के लिए इतना ही